हेलो एवरीवन, कैसे सभी? आशा करता हूँ सभी अच्छे होंगे और मस्त होंगे। Today we have NCERT CBSE class seven English chapter one the tiny teacher book supplementary. Class six English में दो बुक है, HoneyComb और सप्लीमेंट्री। HoneyComb का सॉल्यूशन पहले स्टार्ट हो चुका है, प्ले लिस्ट बना रखी है, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो हम आज एक question answer करेंगे। वर्ड मीनिंग पहले ही कर चुके हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से मैं रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर करें अपने क्लासमेट और फ्रेंड के साथ, क्योंकि वीडियो बनाने में काफ़ी मेहनत और काफ़ी टाइम लगता है। तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो इसके हम question answer स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, the story of an ant's life sounds almost untrue. तो आंट्स लाइफ है, जो चींटी की लाइफ है, लगभग क्या है, झूठी लगती है। क्यों? जो इटालिक वर्ड दिए गए, दो टू इटालिक वर्ड है, टेढ़े या तिरछे, इनका मीनिंग आपको बताना है। There are three option given, यहाँ पे तीन ऑप्शन दिए गए हैं। हाईली एग्जेजरेट, एग्जेजरेट है कि चींटी के लाइफ को ज़्यादा बढ़ा चढ़ाकर बताया गया है, इसलिए चींटी की लाइफ झूठी लगती है। Too too remarkable to be true, काफ़ी अच्छा बताया गया है चींटी की लाइफ को, इसलिए चींटी की लाइफ क्या है, झूठी लगती है। Third option not based on facts, तथ्यों पर आधारित नहीं है, इसलिए चींटी की लाइफ क्या है, झूठी लगती है। तो सही ऑप्शन इसमें से कौन सा होगा? Option number second, too remarkable to be true. काफ़ी अच्छा बताया गया चींटी की लाइफ को, इसलिए वो झूठी लगती है। क्वेश्चन नंबर सेकंड है, कंप्लीट द फॉलोइंग सेंटेंसेस। इन सेंटेंसेस को कंप्लीट करना है, पहले ही कंप्लीट कर दिया मैंने आप लोगों के लिए, जो अंडरलाइन किए गए हैं बोल्ड लेटर्स। तो an ant is the smallest, जो आंट है चींटी है सबसे छोटी है, कॉमनेस्ट मतलब कि सामान्य रूप से पाई जाती है हर जगह, एंड वाइजेस्ट माने बुद्धिमान, इंसेक्ट माने कीड़ा, वी हैव सीन। ठीक है, तो we know a number of facts about an ant's life. हम जो आंट्स की लाइफ है, चींटी की लाइफ है, उसके बारे में बहुत सारे तथ्य जानते हैं। बिकॉज मीन्स क्योंकि there are people who have kept ants as pet, क्योंकि ये बहुत सारे लोग होते हैं जो आंट्स को क्या है एक पालतू की तरह रखते हैं, and have watched them closely, और उन्हें पास से देखते हैं, उनकी बिहेवियर को देखते हैं, उनकी एक्टिविटीज़ को देखते हैं। इसलिए हम बहुत सारे फैक्ट क्या है चींटियों के बारे में जानते हैं। Question number third, in what ways is an ant's life peaceful. किस तरह हम यह कह सकते हैं कि जो आंट की लाइफ है एक पीसफुल है। आंसर रीड करते हैं, an ant's life is peaceful, जो चींटी की लाइफ है बिल्कुल शांति में है, शांतिपूर्ण है। बिकॉज क्योंकि all of them do their work bravely, क्योंकि उनमें से सभी चींटियाँ क्या है अपने काम को क्या है ब्रेवली बहादुरी से करती है, ऑनेस्टली ईमानदारी से करती है, एंड इंटेलिजेंटली और निपुणता से करती है, बुद्धि से। They do not interfere in each other's work, वे एक दूसरे की काम में टांग नहीं अड़ाती है या डिस्टर्ब नहीं करती एक दूसरे को काम करते वक्त। Comprehension check, page number five के question answer करते हैं। How long does it take to a grub, grub होता है baby ant, to become a complete ant. एक जो बेबी आंट होती है उसको मतलब क्या है, कंप्लीट आंट बनने में, एक वयस्क आंट बनने में, बड़ी आंट बनने में कितना टाइम लगता है? आफ्टर टू और थ्री वीक्स, दो या तीन सप्ताह बाद एक ग्रब बिकम्स ए कोकुन, जो ग्रब है एक कोकुन बन जाता है, खोल अंडे जैसा बन जाता है। आफ्टर अनदर थ्री वीक्स, और दूसरे तीन सप्ताह के बाद द कोकुन ब्रेक्स, कोकुन टूट जाता है and a complete ants appears, और एक पूर्ण रूप से एक चींटी बन जाती है। ठीक है, पहले ग्रब्स बनता है, आफ्टर टू और थ्री वीक्स के बाद ग्रब मतलब कि अंडे जैसा बाहर निकलता है, लार्वा जैसा। ठीक है, फिर उससे क्या है, कोकुन बनता है। कोकुन जब टूट जाता है, कोकुन क्या होता है, खोल होती है जैसे अंडे जैसी बाहर की जो परत होती है ना, उसके अंदर बेबी होता है, तो वो टूट जाता है तो एक कंप्लीट आंट निकलती है थ्री वीक्स के बाद। Question number second, why do the worker ants carry the grubs out? जो वर्कर आंट्स होती है वो ग्रब्स को, बेबी आंट को बाहर क्यों लेके जाती है? The workers ants carry the grubs, baby ant को बाहर लेके जाती है कौन? वर्कर्स आंट, जो काम करने वाली आंट्स होती है। आउट डेली फॉर एयरिंग, हवा के लिए बाहर लेके जाती है, एक्सरसाइज के लिए बाहर लेके जाती है, सनशाइन धूप के लिए बाहर लेके जाती है। Question number third, what jobs are new ants trained trained for? मतलब कि कौन से काम सिखाए जाते हैं नई चींटियों को? आंसर रीड करते हैं, the new ants are trained as workers, उन्हें मतलब क्या काम सिखाए जाते हैं, बहुत सारे काम जो करने होते हैं। सोल्जर्स सैनिक के काम सिखाए जाते हैं, बिल्डर्स जैसे घर बनाने के काम सिखाए जाते हैं, क्लीनर साफ सफाई के काम सिखाए जाते हैं। Question number four, name some other creatures that live in ant hills. कुछ दूसरे प्राणियों के जीवों के नाम बताइए जो आंट हिल्स में रहते हैं। Some other creatures that live in ant hills are beetles रहती है, लेसर ब्रीड्स ऑफ आंट्स रहती है एंड द ग्रीन फ्लाई भी रहती है। बीटल्स भंवरे, ये तितलियाँ, ठीक है, लेसर ब्रीड्स मतलब निम्न जाति की जो चींटियाँ होती है और green fly. Question number five, mention three things we can learn from the teeny teacher. जो टाइनी टीचर है, जो आपकी छोटी आंट है, चींटी से हम क्या तीन चीज़ें क्या सीख सकते हैं, रीजन के साथ आपको बताना है। The three things we can learn from the teeny tiny teacher are sense sense of duty. पहली थिंग आप क्या सीख रहे हो टाइनी टीचर से, आंट से, सेंस ऑफ ड्यूटी मतलब कि अपने कर्तव्य का पालन करना, एंड डिसिप्लिन और अनुशासन, क्लीनलीनेस और साफ सफाई, एंड लॉयल्टी और वफादारी to the land where they live, अपनी भूमि के प्रति या ज़मीन के प्रति वफादारी जहाँ वे रहते हैं। These are the qualities that most human lacks, ये ऐसी ऐसी क्वालिटी होती है जो कि मानवता में नहीं होती।
सो माय डियर स्टूडेंट, आपको वीडियो कैसी लगी? वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और कमेंट करके बताएं आपको वीडियो कैसी लगी, और सब्सक्राइब करना ना भूलें चैनल को, साथ में अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। अगली वीडियो में आप लोगों से जल्दी मिलेंगे, तब तक बाय बाय, टेक केयर।